What is TIN? TIN। तो T का मतलब है ट्रायंगुलर, I का मतलब है इरेगुलर और N का मतलब है network. अब इसका क्या मायना होता है? GIS में TIN ये सरफेस को दिखाने के लिए या ये कहें कि किसी क्षेत्र को दिखाने के लिए उपयोग होता है। और सरफेस मॉर्फोलॉजी, मॉर्फोलॉजी का मतलब ये होता है कि भाई किसी को किसी तरीके से प्रेजेंट किया जा सके, यानी रियल वर्ल्ड में आपको इस तरीके से कुछ टेरेन मिलेगा और इसको आप कैसे मैथमेटिकली, ग्राफिकली, ज्योमेट्रिकली GIS में दिखाएंगे या सॉफ्टवेयर में दिखाएंगे या किसी और जो रिमोट सेंसिंग या GIS का एप्लीकेशन है उसमें दिखाएंगे। तो होता यह है कि पहली चीज यह है कि ये वेक्टर है, this is vector based, यानी इसका मैं अंतर भी दिखाऊंगा आपको TIN और ग्रिड वाले में। लेकिन पहले ये समझ लीजिए कि ये वेक्टर बेस्ड है, मतलब पॉइंट लाइन पॉलीगन की थोड़ा सा आइडिया आप अगर आपको हो तो उस तरीके से है ये। और साथ में इसमें क्या होता है कि ट्रायंगल बनते हैं। अब ट्रायंगल कैसे बनते हैं और कैसे दिखाई देता है, पहली चीज समझ लीजिए कि ये आपका एक TIN है, इसमें क्या दिख रहे हैं आपको? केवल ट्रायंगल दिख रहे हैं, कहीं छोटे ट्रायंगल कहीं बड़े ट्रायंगल। ये छोटे बड़े ट्रायंगल आपस में जुड़े हुए हैं तो ये ट्रायंगुलर हो गया, आपस में जुड़े हैं तो network हो गया, और क्योंकि ये अलग अलग शेप साइज के इसलिए इरेगुलर हो गया। तो ये जब एक साथ जुड़ते हैं और उसके बाद हम इस पे ड्रेपिंग करते हैं, जैसे साड़ी नहीं पहनते या इसके ऊपर चादर लगा दें किसी इमेज की, तो फिर वो एक्चुअल टेरेन या फिर रियल लाइफ वर्ल्ड का व्यू आपको दिखने लगता है। तो यहाँ पॉइंट देखेंगे या एज है, या इनको हम फेस कहते हैं। यानी अगर मैं ऐसे दो ट्रायंगल लूं और ये आपस में मान लीजिए ये TIN बना रहे हैं, तो आपके ये क्या हो गया, ये आपका पॉइंट हो गया, ये एज हो गया और ये फेस हो गया। इससे क्या होगा, आपको अगर थोड़ा सा व्यू देखें तो आपको लग रहा है ना कि अगर मैं यहां पर ऐसे पेड़ बना दूं या ऐसे नदी बना दूं तो थोड़ा सा ये उठा हुआ लग रहा है, बस इसी काम में आता है। थोड़ा सा और इसको बताने की कोशिश करूंगा कि ये आपको सरफेस दिखाता है, एक्चुअल सरफेस जो अर्थ का है उसको हम ट्रायंगल के रूप में इसको प्रदर्शित करते हैं। हर एक ट्रायंगल प्लेन दिखाएगा, मतलब हर एक ट्रायंगल जो होगा वो इक्वल प्लेन होगा, यानी अगर एक ट्रायंगल आपने बना दिया तो ये सारे सबकी हाइट जो है एक जैसी होगी। तो अगर आप देखेंगे कि जैसी आपके हाइट एकदम से वेरिएशन हो रहा होगा, चेंज हो रहा होगा, तो वहां आपको एक ही जगह पे बहुत सारे ट्रायंगल डालने पड़ेंगे। लेकिन कोई ऐसी जगह है जो प्लेन है या मान लीजिए इस तरीके की है, तो यहां पर बस एक ट्रायंगल डालने से काम चलेगा और वो ट्रायंगल उसको उस एरिया के हाइट को दिखाएगा, उस एरिया के एलिवेशन को दिखाएगा। तो जितना ज्यादा आप पॉइंट लेंगे, जितना एक्यूरेटली आप इसको बनाएंगे, उतना ज्यादा सुंदर आपको व्यू दिखाएगा। ध्यान रखिएगा कि अगर आप 3D movies देखते हैं या कोई भी ऐसी पिक्चर देखते हैं, 3D का कोई भी बात करें, तो वहां पर आपको कोई, जैसे आदमी है तो ये आदमी नहीं होता है, इसके पीछे एक network बना होगा, इसके पीछे बिल्कुल सेम इसी तरीके का एक network होगा और उस network के ऊपर ये आदमी के जो चेहरा है या फिर हाथ वो सब लगाए जाते हैं। और फिर उसके बाद ये ट्रायंगल जैसे मूव करेगा ना, ये खींचेगा, ये खींचेगा, तो जब ट्रायंगल मूव करेगा तो आदमी भी मूव करता हुआ दिखाई देगा। वही कॉन्सेप्ट है इसमें। पहली चीज ये है कि जो TIN का मॉडल है बहुत सिंपल है, और क्योंकि इसमें केवल ट्रायंगल का यूज हो रहा है और छोटे बड़े ट्रायंगल्स अगर आप यूज करेंगे तो ये ग्रिड मॉडल से कई कई जगह बेहतर निकल आता है। अब ग्रिड का मतलब क्या होता है? ग्रिड का मतलब है सीधा एक आपका रास्टर हो, रास्टर मतलब रोज हो, कॉलम हो, और इसकी वैल्यू मान लीजिए हाइट की वैल्यू दे रहे हैं, इस जगह की हाइट की वैल्यू आपने दे दिया 5, ये थोड़ा ऊपर हो गया तो ये हो गया 10, ये थोड़ा और ऊपर हो गया तो आपने दे दिया 15, ऐसे हो गया, ये वैल्यूज दे दी, ये यहाँ पर सब वैल्यूज है। अब इसको रिप्रेजेंट करने का तरीका, और अब यहीं पे आप ट्रायंगल ले आइए। ट्रायंगल में क्या होगा कि आप एक छोटा ट्रायंगल दे रहे हैं, इसकी सारी ज्योमेट्री आपके पास है, उसके ऊपर यहाँ ट्रायंगल कर दीजिए, फिर यूं ट्रायंगल कर दीजिए, फिर और ट्रायंगल कर दीजिए, तो ये ट्रायंगल जो होगा ये बहुत ज्यादा अच्छे तरीके से रियल वर्ल्ड को रिप्रेजेंट कर पाएगा, ग्रिड उतनी अच्छी तरीके से नहीं रिप्रेजेंट कर पाएगा। तो TIN और ग्रिड ये दोनों रिप्रेजेंटेशन के तरीके हैं। पहले मैं आपको यहां बता दूं कि ये जो आपको दिख रहे हैं डॉट डॉट डॉट, ठीक, ये इसके एलिवेशन पॉइंट हो गया। अब इसमें हमने क्या किया कि इसको कोशिश की जानने की कि या फिर पता करने की या बैकग्राउंड में जो भी एक्टिविटी की कि ये जो इलाका है ये थोड़ा ऊपर का इलाका है, पहाड़ का इलाका है, और ये जो है नीचे की तरफ है। तो यहां पर हमने ट्रायंगुलर फॉर्मेशन किया और उसके बाद जो भी इसकी हाइट है, जो भी उसका एलिवेशन है, उस हिसाब से इसको उठा दिया। अब ये इसका बेस हो गया, इसके ऊपर हम इमेज डालेंगे और जब इमेज डालेंगे तो एक्चुअल आपको लगेगा कि हाँ हम पहाड़ों में आ गए या हम हिमालय का प्रदर्शन कर रहे हैं। तो TIN और ग्रिड में कुछ अच्छाइयां भी हैं, बुराइयां भी हैं। फायदा ये है TIN का, देखिए पहली चीज तो ये है कि अलग अलग रेजोल्यूशन पे, या ये रेजोल्यूशन चेंज नहीं होना चाहिए, चाहे आप बड़ा करें चाहे छोटा करें, 10 का 10 ही दिखाई देगा। लेकिन यहाँ पर आप मल्टीपल ट्रायंगल दिखा सकते हैं। जैसे आप अंदर की तरफ जाएंगे तो और फाइनल ट्रायंगल आप दिखा सकते हैं, और स्टोरेज बड़ा अच्छा इसका आसानी से हो जाता है। ग्रिड में भी ये फायदे हैं कि भाई आप यहाँ डेटा आराम से मैनिपुलेट कर सकते हैं जैसे हम इमेज प्रोसेसिंग में करते हैं, और इसको आप रास्टर डेटाबेसेस के साथ बहुत अच्छे से कनेक्ट कर सकते हैं। थोड़ा स्मूथर इसमें व्यू आता है, जिस तरीके ये स्मूथ तो नहीं लग रहा आपको, लेकिन ये एक्चुअल है, क्योंकि असली वर्ल्ड में जाएंगे तो आपको स्मूथ तो नहीं दिखाई देगा, कहीं ना कहीं अंड्यूलेशंस होंगे, उनको कैसे रिप्रेजेंट करेंगे। TIN का नुकसान भी ये है कि इसमें बहुत ज्यादा मेहनत करनी पड़ती है, विजुअल इंस्पेक्शन बहुत ज्यादा होता है अपने, क्योंकि आपको जो ट्रायंगल बनाना है या जिस तरीके से इसको मैप करना है उसमें ज्यादा मेहनत लग जाती है। ग्रिड की आप बात करें तो यहाँ पर आपको क्या होता है कि इसमें क्या डिसएडवांटेज है कि अलग अलग टाइप के, अगर आपकी रिलीफ या फिर हाइट या जो टेरेन है वो कॉम्प्लेक्स है, तब ये इसको रिप्रेजेंट करने में असक्षम है।